अगर आप Amazon, Flipkart, Meesho जैसे प्लेटफॉर्म से आप अपने प्रोडक्ट्स को सेल करना चाहते हो एंड आपके पास उनकी images नहीं है जो भी आपके प्रोडक्ट्स हैं एंड आपको उनकी images आपको किसी और मार्केट प्लेस पे दिख गई है, चाहे वो Amazon, Flipkart, Meesho या फिर कोई और मार्केट प्लेस हो, तो आप उन मार्केट प्लेसेस से वो images कैसे डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल अच्छे रेजोल्यूशन में, अच्छे क्लियर HD फॉर्म में एंड उसी के साथ आप उनको अपने प्लेटफॉर्म पे अपने मार्केट प्लेस पे अपलोड कर सकते हो as your own products. But इसमें भी एक चीज़ है जिसमें आपको Copyright आ सकता है, तो उस चीज़ से आप कैसे बचेंगे वो पॉइंट भी मैं इस video में एंड में डिस्कस करूंगा। तो इस video को बिल्कुल एंड तक बने रहना, काफी कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवम है आप देख रहे हैं eCommerce Guide India, जहाँ पे मैं ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। आप चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सीधा चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए। ऑलराइट, सो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर हमने गूगल क्रोम खोल रखा है एंड गूगल क्रोम पे हमें सबसे पहले आ, कोई भी इमेज डाउनलोड करनी है Amazon, Flipkart वगैरह से, तो सबसे पहले हमें एक एक्सटेंशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो हम यहाँ पर गूगल पे सर्च कर लेंगे Chrome extension एंड क्रोम का वेब स्टोर खोल के एंड उस एक्सटेंशन को हम सर्च कर लेंगे ऊपर। उसका नाम है image downloader and image downloader काफ़ी सारे हैं, आप ट्राई कर सकते हो अलग अलग, आपको जो भी कंपेटेबल हो। बट uh, मैं करूँगा यहाँ पर ये वाला इमेज डाउनलोडर। आइकन आप ध्यान से देख ले एक बारी, 3.6 रेटिंग है इसकी एंड uh, इसको हम करेंगे यहाँ पर ऐड टू क्रोम। जैसे ऐड टू क्रोम करेंगे, यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे एंड आपका ये एक्सटेंशन जो है वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा आपके क्रोम ब्राउज़र पे। एंड इसको हम अभी पिन कर लें क्योंकि हमें इसको बार बार ज़रूरत पड़ेगी इस चीज़ की। तो ये करने के बाद हम सीधा आ जाएंगे अपने एक प्रोडक्ट पे। हमने ये प्रोडक्ट यहाँ पर ओपन किया है जिसकी हमें ये इमेज है, इसके जैसा सेम प्रोडक्ट हमारे पास भी है एंड ये एक तरीके से प्रोडक्ट ऐसा है जो हम बेचना चाहते हैं, बट हमारे पास इसकी images नहीं है। images क्लिक करना चाहे तो आप कर सकते हैं, ऑब्वियसली क्लिक ही करना चाहिए, मैं तो रेकमेंड करता हूँ कभी भी ऐसे इमेज लेनी नहीं चाहिए किसी की भी। तो आपको खुद से एफर्ट डालना चाहिए एंड खुद की इमेज क्लिक करके एंड उसको क्रिएट करना चाहिए, बैकग्राउंड वगैरह हटा के ये सब करके। बट फिर भी अगर आप चाहे तो ऐसे कर सकते हैं। तो अब इसको डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली ये वाली जो भी इमेज है आपने ओपन कर ली है एंड इसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे डाउनलोड वाले सेक्शन में, एक्सटेंशन वाले पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको काफ़ी सारी images दिखेंगी। इस पेज पे जितनी भी images है इस ब्राउजर पे वो सारी आपको दिखेंगी ए टू जेड। तो हमें क्या करना है, छोटी वाली images को इग्नोर करते हुए जो बड़ी वाली इमेज है जैसे कि ये वाली हो गई एंड इसकी और भी काफ़ी सारी images है जो फुल स्क्रीन में आ रही है, यहाँ पर फुल इमेज में विजिबल है, जैसे कि ये वाली भी हो रही है फुल में विजिबल। तो इस टाइप की images आप डाउनलोड कर सकते हो। ऑब्वियसली आपको ये वाली नहीं करनी है डाउनलोड जिसमें उन लोगों का ब्रांड हो एंड हाइट एडजस्टेबल हो, ये सारी चीज़ें हो। आपको सिंपली बस यही करना है, इमेज ऐसे डाउनलोड कर लेनी है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे एंड सिंपली आपकी इमेज डाउनलोड हो जाएगी।
जैसे कि यहाँ पर ये आपको दिख रही है इमेज बिल्कुल व्हाइट बैकग्राउंड के साथ हमारी डाउनलोड हो चुकी है। सेम अगर आप Flipkart में भी करोगे एंड कोई भी प्रोडक्ट आप खोल के देखोगे एंड इस पर डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो आपको ये इमेजेस सारी दिख जाएंगी एंड इनको आप डाउनलोड कर सकते हो अच्छे रेजोल्यूशन में। यहीं कहीं होंगी, मैं एक बार देख लेता हूँ। ये सबसे ऊपर ही दी हुई है ये images, यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो, अलग ब्राउजर पे ओपन करके भी देख सकते हो। तो यहाँ पर इतना सिंपल प्रोसेस है डाउनलोड करने का। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कोई भी ऐसी इमेज डाउनलोड मत कर लेना जिसकी वजह से आप अपने लिस्टिंग में आपको कॉपीराइट देखने को मिले। तो जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ, ये जो प्रोडक्ट है इसकी जो इमेज है कि आपको लग रहा होगा सिंपली ये ट्राइपॉड है, अगर आपके पास ऐसा है तो आप डाउनलोड करके लगा दोगे, बट ऐसा एक्चुअली नहीं है केस। देख पाओगे ध्यान से अगर इस जगह पे फोकस करोगे तो आपको दिखेगा कि इसका लोगो जो है वो यहाँ पर विजिबल है। तो लोगो विजिबल का मतलब ये है कि ये ब्रांड जो है इसका लोगो यहाँ पर दिख रहा है एंड अगर आपने ये इमेज लगाई तो वो कल को कॉपीराइट कर सकता है, बेसिकली कंप्लेंट डाल सकता है कि आपने उनकी images यूज की है जो कि उनके ब्रांड इमेज है, राइट, उनकी ब्रांडेड इमेज थी है। तो वो चीज़ का ध्यान रखना। और कहीं ऑनलाइन सेलर्स होते हैं वो क्या करते हैं, हल्का सा ग्रे इफेक्ट में वाटरमार्क डाल देते हैं, वाइट या ग्रेश में, ऐसे टेढ़ा टेढ़ा, जैसे मेरा माउस कर्सर देखना आप, इधर से इधर, इधर से इधर, या फिर ऐसे हल्का सा, जो कि बहुत मुश्किल से विजिबल होगा जब आप जूम करके देखोगे। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना, एक एक कोना इमेज का सर्च कर लेना डाउनलोड करने से पहले कि कहीं ये इमेज में ब्रांड का नाम तो नहीं लिखा हुआ है जिसने ये इमेज क्लिक की है या करवाई है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, वरना आप वो वाली इमेज करोगे एंड कॉपीराइट आ जाएगा आपके प्रोडक्ट पे। बाकी अगर आपको Flipkart पे ऑनलाइन सेलर कैसे बनते हैं वो सीखना है तो हमारा Flipkart Seller Mastery Course आपके लिए अवेलेबल है। इस कोर्स में आप एनरोल कर सकते हो, आपको काफ़ी कुछ यहाँ पर सीखने को मिलेगा। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि कैसे आप ऑनलाइन किसी भी मार्केट प्लेस से images को फुल HD में डाउनलोड कर सकते हैं एंड कैसे आप अपने मार्केट प्लेस पे अपलोड कर सकते हैं as your own products and उनको आप सेल कर सकते हो अपनी लिस्टिंग सक्सेसफुली करके। तो ये डाउनलोड का प्रोसेस आपको I hope अच्छे से समझ आ गया होगा। तो इसी के साथ इस video को हम यहीं पर खत्म करते हैं। video अगर इन्फॉर्मेटिव एंड वैल्यूएबल लगी तो इस video को प्लीज लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी ई कॉमर्स से रिलेटेड मैं वीडियोस लाता रहता हूँ। एंड प्लेलिस्ट भी काफी सारी बनी हुई है हमारे चैनल पे ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस से रिलेटेड, तो वो प्लेलिस्ट चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलना। तो इस video को हम यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी अगली video में। Till then take care and bye.